Hello everyone, welcome to Origin. आज के इस क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे class 12th के इंग्लिश का chapter 6, जिसका नाम है Poets and Pancakes. सो, हम फिर से एक बार देख लेते हैं कि आज के इस सेशन में हम क्या-क्या करने वाले हैं। आज के इस सेशन में हम देखने वाले हैं इस चैप्टर का एक छोटा सा स्केच, then story की समरी, then NCERT के questions, PYQs and long answer questions. अब देखिए, इस चैप्टर में मैं पहले से आपको बता दूं कि पीवाईक्यू उतने हमको मिलने नहीं वाले एंड ncert क्वेश्चंस हम जनरली करेंगे एंड कुछ भी, अ, एक्सटर्नल क्वेश्चंस हम करेंगे, क्योंकि प्रीवियस रिकॉर्ड इस चैप्टर का थोड़ा वीक है। I mean exams में उतने क्वेश्चंस इस चैप्टर से आए नहीं है, इसलिए पीवाईक्यू का स्पेशल कोई सेक्शन नहीं होगा, हम मिक्स में इसमें क्वेश्चंस करेंगे। सो, क्या ये चैप्टर इंपॉर्टेंट नहीं है, ऐसा मैं नहीं कह सकता, बट जस्ट ये मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूं कि पहले एग्जाम्स में इससे क्वेश्चन काफी कम आए हैं। सो, हम स्टार्ट एक बार देख लेते हैं इस चैप्टर का छोटा सा स्केच। तो poets and cake, uh, pancakes by Ashok Mitram, इसके राइटर का नाम है अशोक मित्रम। सबसे पहले हम देख लेते हैं इसमें हम किन किन कैरेक्टर से मिलने वाले हैं। एक तो, अ, बॉस है, जो आपको आगे पता चलेगा स्टोरी में कि कौन क्या है। Then Subbu, legal adviser and office boy. ये चार हमारे इस स्टोरी के मेन कैरेक्टर्स हैं। एंड जो नरेटर है वो खुद इसमें एक कैरेक्टर है, इसलिए वो एक हमारा फिफ्थ कैरेक्टर है अशोक मित्रम। सो ये टोटल 5 कैरेक्टर्स हैं जिनके, जिनसे हम आज अपनी इस स्टोरी में मिलने वाले हैं। एंड ये स्टोरी है किस बारे में? सो ये स्टोरी थोड़ी फनी स्टोरी है, इसलिए इसको पढ़ने में काफी मजा आता है। बट इस स्टोरी में, अ, समझ कई बार रीडिंग करने पे कम आता है, इसलिए आपको समरी में थोड़ा ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा। एंड सेकेंड थिंग ये कि इस स्टोरी में बताया गया है कि जो पहले के टाइम पे जब मूवीज बनती थी तो किस टाइप के लोग किसी फिल्म के कंपनी में काम किया करते थे, ये सारी चीजें आज के इस स्टोरी में हमको जानने वाली है, जानने वाले हम आज के इस स्टोरी में। सो, मुझे ऐसा लगता है कि अब हम अच्छे से रेडी इस स्टोरी की समरी को जानने के लिए, और अब आपका सारा ध्यान होना चाहिए इस वीडियो पे, क्योंकि अब हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे इस स्टोरी का समरी वाला portion. Okay, poets and pancakes by Ashok Mitram. ये स्टोरी है जेमिनी स्टूडियोज के फिल्म स्टूडियो की। जेमिनी स्टूडियो एक फिल्म मेकिंग कंपनी थी एंड हम आज जानने वाले हैं कि जेमिनी स्टूडियोज में उस वक्त पे किस टाइप के लोग काम किया करते थे एंड क्या-क्या उन लोगों की खासियत थी। जेमिनी स्टूडियो की खासियत ये थी कि वो पहले के टाइम पे जो लॉर्ड क्लाइव थे उसका तबेला हुआ करता था। लॉर्ड क्लाइव के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने कई जगह पे अपना घर बनाया है, बहुत जगह पे वो रहते थे, बट इस जगह पे वो लड़ाई जीत के आए थे और इनकी शादी भी यहीं हुई थी। और जेमिनी स्टूडियो का एक स्पेशल डिपार्टमेंट था, मेकअप का डिपार्टमेंट। मेकअप का जो रूम था वो काफी एक हेयर कटिंग सैलून के टाइप पे दिखता था, जहां पे बहुत बड़े-बड़े मिरर्स लगे हुए हैं चारों तरफ एंड लाइट ही लाइट है उन मिरर्स में, तो एक तरीके से वो हेयर कटिंग डिपार्टमेंट की तरह लगता था।
जेमिनी स्टूडियो का जो मेकअप डिपार्टमेंट है उसको नेशनल इंटीग्रेशन का सिंबल बताया गया था। क्यों बताया गया था? क्योंकि वहां पहले महाराष्ट्रियन काम कर चुके हैं, कन्नड़ काम कर चुके हैं, मद्रासी काम कर चुके हैं, डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स के लोग वहां पे काम कर चुके हैं। इसलिए उस जेमिनी स्टूडियोज के मेकअप डिपार्टमेंट को ये स्टोरी में एक नेशनल इंटीग्रेशन का सिंबल के जैसे बताया गया है। अब मेकअप डिपार्टमेंट में एक प्रॉपर हायरार्की हुआ करती थी। मेकअप डिपार्टमेंट में यूज हुआ करता था पैनकेक्स नाम की कंपनी का मेकअप का सामान। जो Poets and Pancakes हमारे इस चैप्टर में जो टाइटल है उसमें जो पैनकेक है वो यहीं से लिया गया है। तो वहां जो था वहां पैनकेक नाम की एक कंपनी का मेकअप का सामान वहां यूज किया जाता था। सो अब होता यह है कि जो मेकअप डिपार्टमेंट है वहां मेकअप किया जाता था लोगों का, एंड उसमें कुछ ऑर्डर फिक्स थे। जो मेन मेकअप आर्टिस्ट है, जो लीड मेकर मेकअप का जो आर्टिस्ट है, वो मेन हीरो हीरोइन के मेकअप को करता था। जो लीड रोल है किसी मूवी में उनके मेकअप को कौन करता था? जो लीड मेकअप आर्टिस्ट है। एंड then जो सीनियर असिस्टेंट है वो करता था सेकंड हीरो हीरोइन के मेकअप का काम उसको दिया गया था। एंड जो जूनियर जूनियर मेकअप आर्टिस्ट जो है उसे कॉमेडियन के मेकअप का काम दिया गया था। अब इन सब में एक चौथा आदमी भी था, ऑफिस बॉय। ऑफिस बॉय को दिया गया था भीड़ में, जो, जो मूवी में हम देखते हैं ना कि भीड़ में कई सारे लोग हैं या कई सारे जो नॉर्मल एक्टर्स है जो प्रॉपर जिनका लीड रोल नहीं है बट उनको भीड़ में रहना है, उन सब की मेकअप का काम दिया गया था ऑफिस बॉय को। सो एक्चुअली ये ऑफिस बॉय कोई बॉय नहीं था, ये एक 40 साल का आदमी था। एंड ये जो ऑफिस बॉय है वो एक 40 साल का आदमी था, कोई लड़का नहीं था। एंड इसको काम सौंपा गया था सभी का जो भीड़ का उसका मेकअप करने के लिए। अब यहाँ पे जो नरेटर है उनको भी काम दिया गया था, जो अशोक मित्रम हमारे जो नरेटर है उनका भी वहां काम था। और उनका जो काम था वो एक कैबिन में काम करने का था, एक क्यूबिकल में वो काम करते थे। क्यूबिकल मीन्स एक छोटा सा टेबल जिसमें बैठ के काम किया जाता है किसी एक पर्सन के द्वारा। सो, वो क्यूबिकल में काम करते थे एंड उनका काम ये था कि न्यूज़पेपर में जितनी भी न्यूज़ आ रही है उनको कटिंग करके रखने का। तो जेमिनी स्टूडियो के जितने भी लोग थे उन्हें लगता था कि नरेटर का तो कुछ काम है ही नहीं, ये जो हमारे अशोक मित्रम जो इसके राइटर हैं वो यहाँ पे नरेटर हैं। तो जितने भी लोग हैं वहां उन्हें लगता था कि इसका तो कुछ काम नहीं है, बस ऐसी वेला पड़े रहता है। एंड जो ऑफिस बॉय था वो हर थोड़ी देर में इनके पास आ जाता था। तो ऑफिस बॉय की बैकग्राउंड ये है, उसकी खासियत ये है कि वो जेमिनी स्टूडियो पहुंचा था एज अ राइटर, एक्टर या डायरेक्टर बनने के लिए, बट वो एक ऑफिस बॉय एक मेकअप आर्टिस्ट बन के रह गया। एंड यही फ्रस्ट्रेशन, यही अपना जो जो भी उसका स्टोरी है वो नरेटर के पास जाके वो सुनाया करता था, क्योंकि उसे लगता कि एक खाली बैठे रहता है। एंड नरेटर ये सोचता था कि काश काश आज भीड़ का कोई शूटिंग हो और इसको काम मिल जाए, मुझे इससे छुटकारा मिले, क्योंकि ऑफिस बॉय जो है वो भीड़ का मेकअप करता था। तो इस तरीके का कुछ नरेटर का आप बीती था। बट जेमिनी स्टूडियो में एक आदमी था, कोथा मंगलम सुब्बू नाम से, सुब्बू, जिसका जो निकनेम है वो है सुब्बू।
सो अब होता यह है कि सुब्बू से ये जो हमारा ऑफिस बॉय है वो बहुत ही चिढ़ा हुआ रहता था, बहुत ही फ्रस्ट्रेटेड रहता था। क्यों रहता था? क्योंकि उसे लगता था कि मेरे डायरेक्टर, राइटर, एक्टर ना बनने के पीछे का रीजन सुब्बू है। और वो सुब्बू के बारे में ये कहता था कि सुब्बू मेरे से कम टैलेंटेड है, वो जिस पोजीशन पे है उस पोजीशन पे रहना वो डिजर्व नहीं करता। क्यों नहीं करता? क्योंकि ना ही वो पढ़ा लिखा है, ना ही उसके वर्क में कुछ टैलेंट है, बस वो ब्राह्मण है और पूरे टाइम चीयरफुल रहता है, इसलिए उसको ऐसा मिला है। अब सुब्बू की खासियत ये थी कि वो एनी टाइम चीयरफुल रहता था। चीयरफुल इन द सेंस बहुत ही खुश रहता था, एक्साइटेड रहता था, उसका एनर्जी बहुत ही हाई रहता था। उसकी मूवी फ्लॉप भी हो गई तो भी वो पूरा टाइम चीयरफुल रहता था। लेकिन ऐसा नहीं कि उसको बिना मतलब के, जैसा कि ऑफिस बॉय का कहना है वो कोई सच नहीं है। सुब्बू टैलेंटेड था, बट सुब्बू जो है वो बॉस के बहुत ही क्लोज था। अब जो सुब्बू है उसकी खासियत ये थी कि उससे आप कुछ भी काम करवा लीजिए जेमिनी स्टूडियोज का, हर चीज का सॉल्यूशन उसके पास है। वो राइटर राइटिंग का भी काम करता था, वो एक्टिंग भी करता था, उसको डायरेक्शन का भी सॉल्यूशन आता था, वो कैमरामैन भी बन जाता था एंड पोएट्री भी वो करता था, सारे काम वो कर लेता था। तो डायरेक्टर या किसी भी फिल्म बनाने वाले को कभी भी डाउट आता था वो जाते थे सुब्बू के पास। अब सुब्बू का जो लिखने का तरीका था, जैसे उसने देवदासी को वहां पे कॉपी किया एंड उसने एक नॉवेल भी लिखा, ये सारे काम वो करता था एंड उसका वर्क इतना पॉपुलर होता था कि वो पढ़ा लिखा नहीं था, ये चीजें दब जाती थी, उसका टैलेंट ऊपर आ चुका था। एंड कई सारे उसको छोटे रोल्स भी मिलते थे मूवीज में एंड उन छोटे रोल्स को वो इतने अच्छे तरीके से करता था कि लीड एक्टर जो और जो एक्ट्रेस है उनका एक्टिंग भी उसके सामने कम लगता था। और उसकी खासियत ये भी थी कि वो हर किसी के बारे में बहुत ही अच्छी अच्छी बातें करता था। उसका घर जो है वो एनी टाइम उसके रिलेटिव से या उसके एक्वेंटेंस से भरे रहता था। तो ये तो कहानी थी सुब्बू की। एंड एक खासियत उसमें और था ये कि वो बॉस के बहुत ही पास था, इसलिए सब उससे चिढ़ते थे कि ये बॉस के बहुत ही ज्यादा क्लोज है। बॉस के क्लोज तो वो था, सुब्बू जो है वो बॉस के क्लोज था, बट उसका जो मेन काम था वो राइटिंग डिपार्टमेंट में था। अब जेमिनी स्टूडियो के राइटिंग डिपार्टमेंट में हम जाते हैं और जेमिनी स्टूडियो का राइटिंग डिपार्टमेंट कैसा है वो हम देखते हैं। तो जेमिनी स्टूडियो का जो राइटिंग डिपार्टमेंट है वो कई लोगों का एक ग्रुप था, जिसमें सुब्बू को हटा के कई सारे राइटर्स थे, एक लॉयर था एंड कई सारे पोएट्स थे। ये सब के ग्रुप को मिक्स करके वहां बना था जेमिनी स्टूडियो का राइटिंग डिपार्टमेंट। अब जेमिनी स्टूडियो के लॉयर की कुछ खासियत हम देखते हैं। जेमिनी स्टूडियो में लॉयर को रखा गया था लीगल एडवाइस देने के लिए कि कौन सी स्टोरी को हम फॉलो अप कर सकते हैं, किस स्टोरी में लीगल कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगा। बट वो था तो लीगल एडवाइजर, बट वहां के लोग उसे कहते थे इलीगल एडवाइजर। क्यों इलीगल एडवाइजर कहते थे? क्योंकि एक बार वो अपने कुछ करतूतों की वजह से एक एक्ट्रेस का पूरा करियर खत्म करवा दिया था। तो उसने किया था, किया क्या था ये हम जानते हैं। एक बार की बात है, एक एक्ट्रेस जो है वो किसी प्रोड्यूसर पे अपना गुस्सा निकाल रही थी और जो लॉयर है, जो लीगल एडवाइजर है, उसने वो कॉल को रिकॉर्ड कर लिया, उसके गुस्से को रिकॉर्ड कर लिया एंड उसे प्रोड्यूसर को जाके सुना दिया और इस तरीके से उस एक्ट्रेस का जो है करियर वो खत्म हो गया।
अब यहाँ पे जो लॉयर है वो बाकी सबसे बहुत ही अलग दिखता था। जो लॉयर है वो एक कोट सूट पहनता था, काले रंग का कोट, चाहे गर्मी हो ठंडी हो कुछ भी हो, वो काला कोट पहने रहता था, व्हाइट शर्ट पहने रहता था, टाइप लगाए रहता था। जबकि जो बाकी वर्कर वर्कर्स थे राइटिंग डिपार्टमेंट के, वो सिंपल खादी पहना करते थे और नॉर्मल कपड़े पहना करते थे। अब खादी उन लोग क्यों पहना करते थे? क्योंकि वो गांधी जी से बहुत ज्यादा इंस्पायर्ड थे। वो जो सभी थे वो गांधी जी से काफी ज्यादा इंस्पायर्ड थे एंड उनका कहना था कि कम्युनिस्ट को बहुत हेट करते थे। वो कम्युनिस्ट को हेट इसलिए करते थे क्योंकि उनका मानना था कि ये जो कम्युनिस्ट लोग हैं ये जबरदस्ती मार काट के रास्ते में जाते हैं, इनके अंदर कुछ फीलिंग्स नहीं रहती, बस इनको वायलेंस करना है, ऐसा उनका सोच था। अब एक बार की बात है, जेमिनी स्टूडियो में फ्रैंक बंचमैन की मोरल रीआर्मामेंट आर्मी अपना प्ले दिखाने आई थी। वहां उन्होंने अपने दो प्लेस दिखाए, एक जोथम वैली और फॉरगॉटन फैक्टर। ये जो एमआरए है, means moral rearmament army Frank Bunchman की, ये 200 लोगों की ग्रुप थी एंड ये एक तरीके से काउंटर कम्युनिज्म का काउंटर एक्टिविटी थी कम्युनिज्म के लिए। कम्युनिट जो कम्युनिज्म वहां पे चल रहा था उसके अगेंस्ट में काउंटर एक्टिविटी थी। तो ये वहां प्ले दिखाने आए थे एंड उस प्ले को वहां के लोगों ने, जो जेमिनी स्टूडियोज के जो लोग हैं, उन्होंने कंटिन्यूअसली बार बार इस प्ले को देखा। अब इसके जस्ट थोड़ी देर बाद जो जोथम वैली प्ले उसमें था, उसमें एक सनसेट और सनराइज का सीन था। स्टोरी बहुत सिंपल थी उन दोनों प्लेस की, बट जेमिनी स्टूडियोज के लोग बहुत ही इंस्पायर्ड हुए उससे, बहुत ही उनको पसंद आई वो स्टोरी। किस लिए पसंद आई? क्योंकि वो भी एंटी कम्युनिस्ट थे। अब इसमें जो जोथम वैली का जो सीन था सनसेट एंड सनराइज का, उसको बार बार इन्होंने अपने सभी प्लेज में इंक्लूड किया। अब एमआरए के जाने के कुछ ही दिन बाद एक और ब्रिटिश पर्सन का वहां पे विजिट था। हर किसी के लिए मिस्ट्री थी कि कौन ये जो पर्सन है वो कौन है एंड क्या इसका यहाँ पे रोल है, ये सब उनके लिए मिस्ट्री थी जिनको वो कोई नहीं जानता था कि कौन सा व्यक्ति वहां पे आ रहे हैं। बट हर कोई बहुत कुछ सुन रखा था उनके बारे में एंड बहुत ही ज्यादा उनके बारे में चर्चा हो रही थी। जिस दिन वो आए उस दिन वहां के बॉस ने, जेमिनी स्टूडियो के बॉस ने बहुत ही लंबा स्पीच दिया, बहुत तारीफ की उस व्यक्ति की। बट जब वो व्यक्ति वहां स्पीच देने के लिए आया तो उसका ब्रिटिश एक्सेंट किसी को समझ नहीं आया, वो कुछ भी बोल के चले गया एंड यहाँ के सबके सर के ऊपर से वो बाउंसर की तरह से निकल गया। तो यहाँ पे इस चीज को उन्होंने अनएक्सप्लेन्ड मिस्ट्री कही थी। क्यों अनएक्सप्लेन्ड मिस्ट्री? ना ही उस पर्सन का नाम नाम बस पता था, बाकी उस व्यक्ति के बारे में कुछ भी उन्हें पता नहीं चला था। बट अब जो नरेटर है वो एक और स्टोरी यहाँ पे बताते हैं। क्या स्टोरी बताते हैं कि एक बार की बात है, उन्होंने जेमिनी स्टूडियोज छोड़ने के बाद उनको एक उसमें उन्होंने वर्क किया, एक कंपटीशन का उनको पैम्पलेट मिला जिसमें स्टोरी लिखना था एंड वो था द एनकाउंटर नाम के मैगजीन का। तो वो गए लाइब्रेरी गए, द एनकाउंटर के बारे में उन्होंने बहुत रिसर्च किया, तब उन्हें पता चला कि द एनकाउंटर का जो राइटर है उसका नाम क्या था।
उस राइटर का नाम था स्टीफन स्पेंडर। तो जो स्टीफन स्पेंडर है वो द इनकाउंटर के राइटर थे। यहां पे तुरंत नरेटर को क्लिक किया कि अरे, उसको ऐसा फीलिंग होने लगा कि कोई बिछड़ा हुआ भाई उसको मिल गया एंड वो बहुत खुश हो गया क्योंकि उसे याद आ गया था कि ये वही पर्सन है जो जेमिनी स्टूडियोज में स्पीच देने आया था। एंड कुछ दिन बाद जब वो और देखता है तो एक बार वो जब जेमिनी स्टूडियोज छोड़ के वो घर पे बैठा रहता है तो वो एक बुक परचेस करता है और वो बुक पब्लिश हुए रहती थी एंटी कम्युनिस्ट लोगों के द्वारा। मीन्स वो छह ऐसे लोगों के उसमें एक तरीके से इंटरव्यूज थे या पर्सनल लाइफ एक्सपीरियंस थे जो कम्युनिज्म के तरफ गए थे बट उसे छोड़ के वो वहां से वापस आ गए थे। एंड जब उसने इन छह लोगों में राइटर का नाम देखा तो उसमें से एक नाम था स्टीफन स्पेंडर का। एंड यहाँ पे जो है उसकी जो अनएक्सप्लेन्ड मिस्ट्री जो थी वो सॉल्व हो गई और हमारा जो स्टोरी है वो यहाँ पे खत्म हो जाता है। अब यहाँ पे मैं एक छोटा सा आपको ये एक्सप्लेन कर देता हूँ कि किस तरीके से जो मिस्ट्री उसको सॉल्व लगी, क्योंकि जेमिनी स्टूडियोज के जो मैक्सिमम लोग थे वो एंटी कम्युनिस्ट थे, उनको कम्युनिज्म के बारे में अलग ही विचारधारा थी। बट ये जो व्यक्ति आया था ये कम्युनिज्म के बारे में ही स्पीच देने आया था, उनके सोच को बदलने के लिए आया था, इसलिए उन्हें पता चल गया कि ये व्यक्ति कौन था और जेमिनी स्टूडियोज में क्यों आया था, और ये जो मिस्ट्री थी वो वहां पे सॉल्व हो गई। एंड इस तरीके से हमारा जो स्टोरी है poet and pancakes by Ashok Mitram यहाँ पे एंड हो जाती है। तो स्टोरी अच्छी थी, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अब इंपॉर्टेंट हो सकती है, पहले इंपॉर्टेंट नहीं थी, इसका कुछ हम नहीं कह सकते कि क्वेश्चन आएगा या नहीं आएगा, बट हमें क्वेश्चंस करने हैं, हमें हर स्टोरी अच्छे से समझनी है। तो हम इसके क्वेश्चंस भी लगा लेते हैं, कुछ क्वेश्चंस जिससे हमें इस स्टोरी के और जो बचे हुए डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाए। तो अब मुझे लगता है आपको समरी अच्छे से समझ आई है एंड हम रेडी हैं क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए। सो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं पोएट एंड पैनकेक्स का क्वेश्चन सेक्शन। तो आइए देखते हैं हम अपना पहला question. Our first question is, what does the writer mean by the fiery misery of those subjected to makeup? अब यहां पे फियरी माइजरी किस चीज को कहा गया है? मींस जिन पे मेकअप किया जाता था उनके लिए क्या चीज फियरी माइजरी है, मींस एक डरावना दुखद अनुभव है। वो क्या था? उन्हें एक तरीके से पेंट ब्रश की तरह उन पे मेकअप पूरा पोत दिया जाता था। जो ऑफिस बॉय था वो एक बकेट में मेकअप के सामान को घोलता था, एक पेंट ब्रश लेता था एंड उनके चेहरे पे ऐसे लगा देता था। और जब गर्मी के टाइम पे शूटिंग होती थी, आउटडोर शूटिंग होती थी, तो उनके स्किन के सारे पोर्स क्लोज हो जाए रहते थे और उन्हें काफी उस टाइम कष्ट होता था, उनकी स्किन जो है वो ब्रीथ नहीं कर पाती थी। इसलिए यहाँ पे इसे कहा गया, क्या कहा गया है, फियरी माइजरी। देखिए क्वेश्चन प्रैक्टिस हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि समरी में कुछ चीजें छूट जाती है, जो माइन्यूट डिटेल्स हैं वो हम समरी में कवर नहीं कर सकते एंड वो चीज हमारी कवर होती है क्वेश्चन प्रैक्टिस के थ्रू।
ओके, क्योंकि अगर इन सब चीजों को हम समरी में इंक्लूड करेंगे तो समरी की जो फील है वो ब्रेक हो जाएगी एंड समझ में हमको थोड़ा कम आएगा, हम लीक से हट जाएंगे। सो, यहाँ पे फियरी माइजरी किसे कहा गया था कि जो ऑफिस बॉय था, जो अपना 40 इयर्स का ओल्ड, जिसे ऑफिस बॉय हमने कहा, वो एक बकेट में सारा मेकअप का सामान घोलता था, पेंट ब्रश लेके सभी भीड़ के उसमें वो पोत देता था। क्लियर? एंड नॉर्मल भी जिनका मेकअप होता था, तो आप समझ सकते हैं कि मेकअप के टाइम पे गर्मी में बहुत ही प्रॉब्लम होता है, या मेकअप से प्रॉब्लम होता ही है, चेहरा काफी हैवी लगता है, इसलिए उसे वहां पे फेरी माइजरी वहां पे कहा गया। सो ये क्वेश्चन हो गया। Next question, what is the example example of national integration that the author refers to? यहाँ पे पूछा गया नेशनल इंटीग्रेशन का कौन सा एग्जाम्पल था। इसका आंसर मैं नहीं करने वाला क्योंकि समरी में मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है। आ, तो अगर आपने समरी अच्छे से सुना होगा तो आप इसका आंसर जरूर कर पाएंगे। तो इसका आंसर आप कमेंट में बताइएगा, इससे मुझे पता भी चल जाएगा कि आपने कितने ध्यान से ये जो समरी है उसको पढ़ा है। क्लियर? नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, why did everybody think of giving the author some work to do? अब यहाँ पे पूछा गया है कि जो ऑथर है, जो नरेटर है, जो अशोक मित्रम है, उसे क्यों सबको ऐसा लगता था कि इसे कुछ काम देना चाहिए? क्यों लगता था? क्योंकि सबसे पहले हमें यहाँ पे यह बता देना है कि ऑथर का वहां पे काम क्या था। तो ऑथर का उस जगह पे काम क्या था? जेमिनी स्टूडियो में ऑथर क्या काम करता था? जेमिनी स्टूडियो में ऑथर का काम था न्यूज़पेपर कटिंग का। न्यूज़पेपर में जितनी भी कटिंग उस टाइम छपती थी, डेली उसका काम था उसको काट के रखने का। दैट्स वाई लोगों को लगता था कि उसका काम काफी आइडल है, आ, उसका काम कुछ नहीं है एंड वो आइडली वहां पे सिर्फ बैठे रहता है, इसलिए उन्हें ऐसा लगता था कि क्यों ना ऑथर को कुछ काम दिया जाए। क्लियर? ये आंसर भी हमारा क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was Subbu enemy, why? Subbu का एनिमी कौन था? यहां पे आएगा इस क्वेश्चन में थोड़ा फॉल्ट है, बट ओके, हम आंसर यहां हमें समझ में आ गया कि किस चीज की बात कर हो रही है। ऑफिस बॉय, सुब्बू का एनिमी कौन था? क्योंकि ऑफिस बॉय का एनिमी सुब्बू था, तो यहाँ पे सुब्बू का एनिमी को हम लिख सकते हैं ऑफिस बॉय। एंड क्यों था ऑफिस बॉय जो है वो सुब्बू का एनिमी क्यों था? क्योंकि ऑफिस बॉय को क्या लगता था कि जो सुब्बू है वो क्या किया, सुब्बू ही उसका रीजन था, उसके फेलियर के पीछे का जो रीजन था वो सुब्बू था। ऐसा उसे क्यों लगता है? ऐसा उसे इसलिए लगता है क्योंकि अगर सुब्बू नहीं होता तो आज वो डायरेक्टर, एक्टर या राइटर जो भी वो बनना चाहता है आज वो बन जा रहता। ये मैंने समरी में आपको एक्सप्लेन किया था। एंड that's why Subbu का जो एनिमी था वो था ऑफिस बॉय। एंड रीजन क्या है? Reason behind his failure. Enemy किस लिए था? क्योंकि उसके फेलियर के पीछे का जो रीजन है वो उसको सुब्बू लगता था। एंड वो उससे काफी इरिटेटेड रहता था। क्यों इरिटेटेड रहता था? क्योंकि उसे लगता था सुब्बू जो है वो बिना टैलेंट के उस पोजीशन पे पहुंच गया, सिर्फ किस वजह से? क्योंकि वो ब्राह्मण है। Next question.
What made the lawyer stand out from others at Gemini studio? अब यहां पे पूछा गया कि जेमिनी स्टूडियो का जो लॉयर था वो बाकियों से अलग क्यों था। ये भी मैंने समरी में बहुत अच्छे से आप, आपको एक्सप्लेन किया है, बट एक बार फिर मैं यहाँ पे इसका आंसर बता देता हूं कि जो लॉयर है उसका ड्रेसिंग जो था, जो लॉयर के कपड़े पहनने का तरीका था वो बाकियों से काफी अलग था। बाकी लोग खादी के कपड़े पहना करते थे, बट जो लॉयर है वो शर्ट पहनता था व्हाइट कलर का, गर्मी हो ठंडी हो बरसात हो कुछ भी हो, ब्लैक कलर का कोट एंड टाई। सो वो काफी अप टू डेट वहां पे जाके वो बैठे रहता था। डेट्स वाई वो बाकियों से स्टैंड आउट करता था। स्टैंड आउट में बाकियों से वो अलग दिखता था, डिफरेंट लगता था। तो ये सारे शॉर्ट आंसर क्वेश्चन थे। नेक्स्ट है why was the moral rearmament army welcomed at studios. So moral rearmament army को स्टूडियो में वेलकम क्यों किया गया? क्योंकि वो वहां पे अपने दो प्लेस दिखाने आए थे। कौन कौन से plays? Jonathan army, Jotham valley and the forgotten factor. ये जो दो वहां के प्लेस थे वो वहां पे दिखाने आए थे। एंड ये दोनों प्लेस जो थे वो कम्युनिज्म से रिलेटेड थे एंड दैट्स वाई इनको वो काफी पसंद आया एंड इसी वजह से उनका जो वेलकम है वो बहुत अच्छे से किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चंस कम है इस चैप्टर से क्योंकि पिछले कुछ सालों में आया नहीं इससे क्वेश्चन ज्यादा। Why was the Englishman's visit referred to as unexplained mystery? अब जो इंग्लिशमैन था, जो ब्रिटिश की मैं बात कर रहा था, कौन? स्टीफन स्पेंडर, वो एक अनएक्सप्लेन्ड मिस्ट्री क्यों थी? तो हमने अच्छे समरी में देखा कि अनएक्सप्लेन्ड मिस्ट्री लास्ट में सॉल्व हुई, तो मुझे नहीं लगता इसका आंसर मुझे बताना पड़ेगा, क्योंकि समरी अगर आपको समझ आई है तो इसका आंसर आप अच्छे से कर सकते हैं। अगर इसका आंसर आपको समझ नहीं आ रहा है तो समरी एक बार आप फिर से देखिए, आपको इसका आंसर समझ में आ जाएगा। लास्ट का थोड़ा सा हिस्सा समरी का आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि अनएक्सप्लेन्ड मिस्ट्री क्यों थी और सॉल्व कैसे हुई। तो ये भी आप लोगों के लिए क्या है, होमवर्क है। कमेंट में मुझे आंसर जरूर चाहिए, सारे कमेंट्स में बहुत ही ध्यान से पढ़ता हूं। एंड कुछ भी क्वायरी है तो कमेंट करिए, हर कमेंट का रिप्लाई मैं देता हूं, आप चेक कर सकते हैं प्रीवियस वीडियो से। Who was the English visitor to the studio? So जो इंग्लिश विजिटर है वो कौन था? स्टीफन स्पेंडर। अब उसका हमें क्या लिखना है, वो काम क्या करता था? तो वो क्या काम करता था, वो राइटर था एंड उसकी एक मैगजीन पब्लिश होती थी द एनकाउंटर। क्लियर? यह सारी चीजें हमको वहां पे लिख देनी है। बस यहीं पे ये आंसर कंप्लीट हो जाता है कि इंग्लिश जो विजिटर था वो कौन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what does the god the god that failed refer to? अब यहां पे जो ये क्वेश्चन है ये दिया गया है the god that that failed. ये हमें पता चला इस स्टोरी के एंड में, जब समरी हमारी एंड हो रही थी तब हमने इसके बारे में डिस्कस किया। ये प्रॉपर वर्ड हमारा यूज नहीं हुआ बट हमने ये चीज डिस्कस किया है, क्योंकि जो द गॉड दैट फेल्ड है वो उस बुक का नाम था।
किस बुक का नाम था जिसमें सिक्स, सिक्स ऐसे राइटर्स का वो लिखा गया था इंटरव्यू या समरी, जिसमें उन्होंने कम्युनिज्म की तरफ गए एंड वहां से वो लौट के आ गए, उनके लाइफ एक्सपीरियंसेस लिखे गए थे। सो, जो द गॉड दैट फेल किससे रिफर करता है, वो एक समरी बुक है, एक ऐसे बुक है सिक्स राइटर्स के पर्सनल एक्सपीरियंसेस की। क्लियर? अब नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, what made the lawyer lose his job was, uh, what was funny about it. Lawyer को किस चीज ने अपना जॉब uh, गंवाना पड़ा, ये चीज हमने स्टोरी में डिस्कस नहीं की, यहां हम उसको डिस्कस कर लेते हैं। सो क्वेश्चन पूछ रहा है जो लॉयर है उसको अपना जॉब किस लिए लूज uh, करना पड़ा, नौकरी उसकी किस लिए गई। सो लॉयर की नौकरी गई क्योंकि जो राइटिंग डिपार्टमेंट है, जो राइटिंग डिपार्टमेंट था जेमिनी स्टूडियोज का, उसे क्या कर दिया गया, क्लोज कर दिया गया। क्लियर? जब जेमिनी स्टूडियो के राइटिंग डिपार्टमेंट को क्लोज कर दिया गया, उस वजह से जो लॉयर है उसकी जॉब चली गई। अब यहाँ पे उसमें फनी क्या था उस लॉयर के बारे में, यह भी हमने डिस्कस किया कि उसमें क्या फनी चीज हुआ था। इसका आंसर आपको करना है। क्यों करना है? क्योंकि मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया कि किस तरीके से उसने एक एक्ट्रेस का जो करियर है वो खराब, सॉरी, खराब कर दिया था। तो आपको यहाँ पे आ, उसका आंसर आपको इसमें लिख देना है। क्लियर? तो वो ज्यादा टफ सेक्शन नहीं था, ये हमने स्टोरी पे डिस्कस नहीं किया था, इसलिए मैंने यहाँ पे आपको इसका आंसर बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what role did the canteen play at the Gemini Studios. अब जेमिनी स्टूडियो के कैंटीन का वहां क्या रोल था, ये देखिए, ये भी एक माइन्यूट डिटेल्स है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट डिटेल नहीं है इस चैप्टर से, एक छोटा सा बस उसका जानकारी इस चैप्टर में दिया गया है तो हम इसको जान लेते हैं। बाकी question I don't think so इतना वहां पूछा जाएगा, क्योंकि इस चैप्टर से क्वेश्चन ही कम आए हैं, बाकी इंपॉर्टेंट चैप्टर से ज्यादा आए हैं, इसलिए इसको भी हम देख लेते हैं। तो कैंटीन का वहां रोल था, जो कांग्रेस है, जो कांग्रेस गवर्नमेंट थी उस टाइम की, उसने क्या किया था, रेस्ट्रिक्शंस इंपोज किए थे। उसने आ, इंडिया में रेस्ट्रिक्शंस इंपोज किए थे। तो जेमिनी स्टूडियो का जो कैंटीन था वहां की कॉफी काफी अच्छी थी। जेमिनी स्टूडियो का जो आ, ये था कैंटीन, वहां की कॉफी बहुत अच्छी थी। तो खाली टाइम पे जो पोएट्स थे उनका ये फेवरेट प्लेस हुआ करता था। क्यों? क्योंकि खाली टाइम पे वहां जाके गप्पे शप्पे लड़ाते थे, कॉफी पीते थे एंड वहां पे बैठे रहते थे, इसलिए जो कैंटीन है वो उनको काफी पसंद था। और कांग्रेस ने जब रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए थे तो बहुत ही खाली टाइम रहता था उन लोग के पास, इसलिए वो कैंटीन में बैठे रहते थे। तो ये रोल वहां का कैंटीन प्ले करता था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ। ओके, इतने ही क्वेश्चन थे। तो यहाँ पे मैं आपको आपके होमवर्क से एक बार फिर से याद दिला देता हूँ कौन कौन से होमवर्क मैंने आज आपको दिए हैं। सो, पहला हमारा होमवर्क था आ, ये नेशनल इंटीग्रेशन, ये क्वेश्चन मैंने आपको वहां पे होमवर्क दिया। एंड नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन वो था वो कौन सा था, वो था व्हाट, uh, ये, ये दो क्वेश्चंस मैंने आज आपको होमवर्क में दिए एंड इसको तो आप खुद से बना ही सकते हैं। सो, काफी अच्छा चैप्टर था, इजी था, टफ चैप्टर हम बोल नहीं सकते, फनी चैप्टर था एंड, uh, इंटरेस्टिंग था। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा लेस इंपॉर्टेंट बाकी चैप्टर के कंपैरिजन में, बट हमें तो हर चैप्टर अच्छे से समझना है एंड एग्जाम के टाइम पे रिवीजन भी तेजी से करना है। अभी हमारा फोकस है चैप्टर्स हमें समझ में आ जा रहे हैं एंड क्वेश्चन आंसर उसके हमसे कंप्लीट हो जा रहे हैं, जिससे कि बाद में जो तेजी से पढ़ने वाला काम होता है वो हमें ना करना पड़े। सो आई होप ये स्टोरी आपको अच्छे से समझ आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, thank you, take care, जय हिंद।